क्या rahul dravid ODI के लायक नहीं थे? साल था 1998 जब उनको उनकी ही ओडीआई टीम से निकाल दिया गया ये बोलकर कि आप ओडीआई खेलने के लायक नहीं हैं। और cricket देखने वाले ज़्यादातर लोगों को लगता है कि rahul dravid के सिर्फ टेस्ट में अच्छा परफॉर्म करने की वजह से उनको टी ट्वेंटी और ओडीआई खेलने का मौका मिला है, वो एक्चुअल में ओडीआई प्लेयर बनना डिजर्व नहीं करते थे। और क्या ये सच है? वेल, मुझे ऐसा नहीं लगता। rahul dravid के ओडीआई में बहुत अमेजिंग कंट्रीब्यूशंस रहे हैं, जिसके बारे में ना कभी मीडिया वालों ने बात करी, ना कभी इन सारी चीज़ों के बारे में उनके फैंस को पता लगने दिया गया। तो ऐसा क्या कंट्रीब्यूशन दिया है rahul dravid ने ओडीआईज में और क्यों हम तक कभी उनकी एक कंट्रीब्यूशंस पहुंच ही नहीं पाई या उनको कभी पहुंचने ही नहीं दिया गया? सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में, तो मेक श्योर इस वीडियो को लास्ट तक देखना। वेल, शुरू से शुरू की जाए तो 11 जनवरी 1973 को मध्य प्रदेश के इंदौर में जन्म हुआ था rahul dravid का। वो बचपन से ही बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन रहते थे और इस बात का अंदाज़ा आप इसी बात से लगा सकते हैं। एक बार rahul dravid ने अपने स्कूल में होमवर्क कंप्लीट नहीं किया था। टीचर के बार-बार अंदर बुलाने के बावजूद rahul dravid क्लासरूम के बाहर खड़े रहे और जब तक अपना होमवर्क फिनिश नहीं किया तब तक वो क्लासरूम में नहीं आए। बहुत लोगों को लगता है कि rahul dravid बहुत ही काम और शांत रहते हैं और उनको गुस्सा नहीं आता है, पर आपको बता दूं कि ऐसा नहीं है। rahul dravid को भी गुस्सा आता है और ऐसे ही एक बार गुस्से के शिकार हुए थे हमारे प्यारे माही भाई यानी महेंद्र सिंह धोनी। दरअसल हुआ यूं था कि धोनी नए नए टीम इंडिया में आए थे, उस समय इंडिया टीम के कैप्टन थे हमारे प्यारे rahul dravid. ऐसा ही एक बार मैच था, एक लंबी पारी की रिक्वायरमेंट थी और मैदान पर विकेट गिरने के बाद आते हैं माही भाई और वो अपने एक अजीब से शॉट की वजह से आउट हो जाते हैं और जब वो आउट होकर बाहर आते हैं तो राहुल उन पर बहुत चिल्लाते हैं। वो कहते हैं कि तुम मिडिल ऑर्डर बैट्समैन हो, तुमको ऐसे अग्रेसिव शॉट्स नहीं खेलने चाहिए, आराम से खेलना चाहिए और गेम को फिनिश करना चाहिए। और कुछ दिनों बाद फिर से सेम सिचुएशन क्रिएट होती है, धोनी खेल रहे होते हैं, दूसरे एंड पर सहवाग खड़े होते हैं। धोनी बहुत बच बच के आराम से खेल रहे होते हैं और अपनी पारी को आगे बढ़ाते हैं। मैच खत्म होने के बाद सहवाग उनसे मिलते हैं और कहते हैं कि भाई तो कितना अजीब तरीके से खेल रहा था, और धोनी रिप्लाई करते हैं, हाँ मैं आज बहुत आराम आराम से बच बच के खेल रहा था क्योंकि मुझे rahul dravid से डांट नहीं खाना था। और आगे चलकर धोनी भी कैप्टन बनते हैं और आपको शायद ना पता हो उनकी कैप्टनसी भी बहुत हद तक rahul dravid से ही इंस्पायर्ड थी। पर rahul dravid के ओडीआई में कॉन्ट्रीब्यूशंस जानने से पहले हम बात कर लेते हैं इनके लाइफ के कुछ सबसे बुरे फेजेस की। दरअसल इनकी लाइफ का सबसे बुरा फेज शुरू होता है 1996 सहारा कप में, जहां उन्होंने सिर्फ 14 रन बनाए थे। फिर वर्ल्ड सीरीज में 20 रन, 1997 फ्रेंडशिप कप की 4 पारियों में 65 रन, 1998 कोका ट्रायंगुलर सीरीज के 4 मैच में 88 रन। इन मैचों में द्रविड़ ने अच्छी पारियां खेली पर उनके स्लो स्ट्राइक रेट की वजह से उनको बहुत क्रिटिसिज्म मिला। 22 बॉलों में 5 रन, 21 बॉलों में 1 रन और इतने खराब परफॉर्मेंस के चलते उनको वनडे टीम से भी निकाल दिया गया। उस समय तक उन्होंने पैंसठ ओडीआई में इकतीस दशमलव छः चार की एवरेज से 1709 रन बनाए थे।
पर बहुत ही खराब स्ट्राइक रेट 63.48 के साथ। 1998 तक उनको टेस्ट स्पेशलिस्ट कहा जाने लगा। टेस्ट में जहां द्रविड़ सामने वाली टीम को घुटनों पर ला देते थे, ओडीआई में उनका स्ट्राइक रेट खुद घुटनों पर होता था। लोग कहते थे कि द्रविड़ के पास तेज स्ट्रोक खेलने की भी क्षमता नहीं है और वो बड़े स्ट्रोक नहीं खेल सकते हैं और इसीलिए उनको टीम से निकाल दिया गया। पर उनके अकॉर्डिंग अच्छा प्लेयर वही होता है जो हेटर्स को जवाब अपने गेम से देता है। उन्होंने भी वही किया। स्लो स्ट्राइक रेट को दूर करने के लिए द्रविड़ ने अपनी गेम को इम्प्रूव किया, अपनी गेम स्टाइल को इम्प्रूव किया। उन्होंने बिना एग्रेसिव गेम दिखाया अपने स्ट्राइक रेट को इम्प्रूव किया। rahul dravid के नए ओडीआई करियर की शुरुआत होती है 1999 में न्यूजीलैंड टूर से, जहां उन्होंने 100 बॉलों में 100 रन बनाकर अपना तीसरा मैन ऑफ द मैच खिताब जीता। आगे उन्होंने 5 मैचों में 309 रन बनाए और 2 मैन ऑफ द मैच खिताब भी जीते। इस सीरीज में उनका स्ट्राइक रेट 85.65 हो गया था, जो उनका सबसे बेस्ट स्ट्राइक रेट था। फिर अगले ही साल पेप्सी कप में उन्होंने गांगुली के साथ मिलकर 236 रनों की पार्टनरशिप करी, जो उस टाइम पर रिकॉर्ड थी। और इस मैच में उन्होंने 118 बॉलों में 116 रन बनाए और उनका स्ट्राइक रेट गांगुली से कहीं बेहतर था। अभी बैटिंग में उनका जलवा दिख रहा था और अभी पाकिस्तान के अगेंस्ट उन्होंने बॉलिंग करके एक विकेट भी ले लिया और ये उनका पहला विकेट था। 1998-99 में कोका कोला कप खेला गया। इसमें विकेट कीपर नयन मोंगिया चोटिल हो जाते हैं, तब विकेट कीपिंग की जिम्मेदारी rahul dravid ने ली। शानदार विकेट कीपिंग करते हुए 2 विकेट भी लिए और ये कोका कोला कप बता रहा था कि द्रविड़ वर्ल्ड कप में कैसा परफॉर्म करने वाले हैं। पर वर्ल्ड कप में एक्सपेक्टेशंस के अगेंस्ट शुरुआत बिल्कुल भी अच्छी नहीं रही। इंडिया शुरू के ही 2 मैच साउथ अफ्रीका और जिम्बाब्वे के खिलाफ हार जाती है, जिसमें द्रविड़ ने 58 और 13 रन ही बनाए थे। अब वर्ल्ड कप जीतना है तो बाकी 3 और मैच जीतने थे और द्रविड़ का चलना बहुत ज़रूरी था। अगला मैच केनिया के साथ होना था। सचिन और द्रविड़ ने शानदार दो सौ सड़तीस रनों की पार्टनरशिप करी, जिसमें द्रविड़ ने अपना पहला वर्ल्ड कप का शतक लगाया था और वो मैच हम एक सौ चौरानवे रनों से जीत गए। अगला मैच था श्रीलंका के साथ। द्रविड़ ने गांगुली के साथ मिलकर 318 रन बनाए, जो अपने आप में एक रिकॉर्ड है। ये पहली बार था जब दो प्लेयर मिलकर 300 से ज़्यादा रन बनाए थे और द्रविड़ ने इस मैच में भी शतक लगाया था और ये मैच भी हम एक सौ सत्तावन रनों से जीत गए। इंडिया अगला मैच भी जीत जाता है, जिसमें द्रविड़ ने 50 रन बनाए थे। भारत ने पाकिस्तान को तो हरा दिया, पर सुपर सिक्स में जाने के लिए ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड से हार गए। भारत फाइनल नहीं खेल पाई, पर द्रविड़ वर्ल्ड कप के हाईएस्ट स्कोरर बने, जिसे उन्होंने महज 8 ही मैचों में बनाया था। बाकी कंट्रीज से 2 मैच कम खेलने के बावजूद उन्होंने 85.52 की स्ट्राइक रेट से 461 रन बनाए थे, पर अपनी स्ट्राइक रेट और रन्स का बखान द्रविड़ ने कभी भी नहीं किया और वर्ल्ड कप हारने के दुख में हम द्रविड़ के एक्सीलेंट कंट्रीब्यूशन को भूल गए। वर्ल्ड कप की हार का दुख मीडिया में ऐसा छाया कि द्रविड़ का कंट्रीब्यूशन किसी को दिखा ही नहीं। पर इतना ही नहीं, वर्ल्ड कप के बाद भी उन्होंने अपने कंसिस्टेंट फॉर्म से उस समय के सबसे दिग्गज टीम ऑस्ट्रेलिया को भी घुटने टिका दिए थे। पर क्या आपको पता है दुनिया के सबसे खतरनाक बॉलर शोएब अख्तर, जो 160 किलोमीटर की रफ्तार से बॉलिंग करते हैं, जिसे पूरी दुनिया के बैट्समैन फेस करने से डरते हैं, वो किससे डरते हैं? जी हाँ, rahul dravid से।
वो कहते थे कि मैं हमेशा rahul dravid को फेस करने से डरता था। वो पहले मेंटली तोड़ते थे, फिर फिजिकली तोड़ते थे और जब आपकी पूरी एनर्जी लूज हो जाए तो आपको नॉकआउट कर देते थे। आज भी इंडिया के ही बहुत से ऐसे उनके हेटर्स हैं जो उन्हें टेस्ट प्लेयर बोल के मॉक करते हैं, पर अब ऐसा नहीं चलेगा। इस अमेजिंग कॉन्ट्रीब्यूटर के लिए हमें हमारा परसेप्शन बदलना ही पड़ेगा। उन्हें मॉक करने के बजाय उनके कामों को अप्रिशिएट करना पड़ेगा और इसकी शुरुआत होगी आपसे। मैंने ये वीडियो बना के अपना काम कर दिया है, अभी आपको डिसाइड करना है कि क्या ये अमेजिंग प्लेयर ज़्यादा नहीं बस 24 घंटों के लिए आपके स्टेटस में रहना डिजर्व करता है। पर ये वीडियो यहाँ ख़त्म नहीं होती है। इनकी लाइफ का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट ईयर 2000 के बाद शुरू होता है, जहाँ ये टीम इंडिया के लिए बैकबोन का रोल प्ले करते हैं। और अगर आपको इसका पार्ट 2 चाहिए तो मेक श्योर आप कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर एक हफ्ते के अंदर इस वीडियो पर 5000 से ज़्यादा लाइक्स हो जाते हैं तो अगले ही हफ्ते इसी दिन शाम 7 बजे मैं इसका पार्ट 2 ज़रूर अपलोड करूँगा।